पच्चीस साल का एक कबायली लड़का इन दिनों पाकिस्तानी सरकार के नाक में दम कर रहा है। Pashtun Tahafuz Movement यानी पश्तून रक्षा आंदोलन के बैनर तले आंदोलन कर रहे इस लड़के के विरोध प्रदर्शन से pakistan की सरकार परेशान है। इस लड़के का नाम Manzoor Pashteen है। दरअसल कराची में नकीबुल्लाह महमूद नाम के एक कबायली युवक की पुलिस एनकाउंटर में मौत होती है, जिसके बाद pakistan की राजधानी इस्लामाबाद में एक आंदोलन शुरू होता है। इस आंदोलन में encounter specialist S S P Rao Anwar को गिरफ्तार करने की मांग उठती है, लेकिन धीरे धीरे मांग एक आंदोलन में बदल जाती है और इसी आंदोलन से निकलकर आता है पच्चीस साल का ये लड़का Manzoor Pashteen. Manzoor Pashteen से सैकड़ों हजारों लोग जुड़ते गए और देखते ही देखते खैबर पख्तूनख्वा और वजीरिस्तान में मंजूर के भाषण को सुनने के लिए हुजूम इकट्ठा होने लगा। मंजूर का आरोप है कि pakistan की सेना चरमपंथ को बढ़ावा दे रही है। इनकी मांग है कि दस साल में चरमपंथ के खिलाफ जंग के दौरान जो पाकिस्तानी गायब हुए हैं उन्हें अदालत में पेश किया जाए। अफगान बॉर्डर से लगे कबायली इलाकों का काला कानून एफ सी आर खत्म किया जाए और वहां भी पाकिस्तानी संविधान का कानून लागू किया जाए। तालिबान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन में जिन आम लोगों के घर और कारोबार तबाह हुए हैं उन्हें मुआवजा दिया जाए। इन इलाकों के चेक पोस्टों पर वहां के लोगों से जो बदसलूकी होती है उसे बंद की जाए। Manzoor Pashteen से पाक सरकार इस तरह से डरी हुई है कि उसके रैलियों के मीडिया कवरेज पर भी रोक लगा दी गई है, लेकिन सोशल मीडिया पर इनके भाषणों और आंदोलन को खूब देखा जा रहा है।